Hello everyone, welcome back to our B H U Pathshala. B H U Pathshala के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं शिवू तिवारी आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि अब आप लोगों को प्रेफरेंस एंट्री फिल करनी है, ऑनलाइन काउंसलिंग कराना है, ऑफलाइन काउंसलिंग कराना है। आप लोग अपना मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। आप लोग चाहें तो वो डेमो देख सकते हैं, आदित्य सर ने दे दिया आप लोगों को। प्लीज़ पूरा देखिएगा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, दोनों मोड बिल्कुल सही है, ठीक है। अब बारी आती है कि जैसा कि मैंने बताया था कि ऑफलाइन वाले बच्चों के लिए UNDERTAKING एंटी रैगिंग का और डोजियर फॉर्म फिल करना है, और उसकी डिप्स और मैंने ये भी बताया था कि आप चाहें तो टेलीग्राम से जाके उसकी पी डी एफ ले सकते हैं और उसका जेरोक्स करवा सकते हैं, ठीक है। अब बारी आती है ऑनलाइन वाले बच्चों को, ठीक है। इन लोगों को एक UNDERTAKING देनी है, वो यूजी की हो या पीजी की हो। अगर पीजी वाले बच्चे हैं तो उनको ये देना होता है कि आपके यूजी के रिजल्ट्स नहीं आए हैं अभी, तो वो सबको लेकर उनको एक UNDERTAKING देनी रहती है। यूजी वाले बच्चों के लिए टीसी नहीं है, माइग्रेशन नहीं है, तो इन सब चीज़ों के लिए उनको एक UNDERTAKING भरनी होती है, ठीक है। तो ये फॉर्म भी आप टेलीग्राम से जाके लेंगे, मैंने वहाँ भी इसकी पीडीएफ दे दी है। तो आप लोग क्या करेंगे कि इसको प्रिंट करवाएंगे, प्रिंट करवा के फिल करेंगे, फिल करने के बाद अपलोड कर देंगे, ठीक है। तो आइए जानते हैं कि इसमें कैसे भरना है। यहाँ पे आप लोग अपना नाम लिखिएगा, यहाँ पे अपने माता या पिता का नाम लिखिएगा, यहाँ पे आप कहाँ रहते हैं, ठीक है, आप अपने जगह का नाम बताइएगा। उसके बाद अपनी एज उन्नीस बीस जो भी है। उसके बाद जिस जिस डेट को आपकी काउंसलिंग है वो डेट यहाँ पे भरिएगा, ठीक है, क्योंकि उसी डे को आपकी काउंसलिंग होने जा रही है, इक्कीस को, बाईस को, अट्ठाईस को, जो भी है। उसके बाद आपके पास इन तीनों में से जो भी चीज़ नहीं है जिसके लिए आप भर रहे हैं, टीसी नहीं है कि सीसी नहीं है कि माइग्रेशन नहीं है, वॉट एवर, ठीक है। उसके बाद क्या आप लोग इसको एक महीने में फिल कर देंगे। ये डेट इसने अपने से डाल दिया है BHU. उसके बाद अपना नाम, U E T P T roll number, course, department और मोबाइल नंबर, इसको फिल करके आप लोग अपलोड कर दोगे, ठीक है। अब बारी आती है एक और फॉर्म की, एनेक्सर, उसको कैसे भरना देखिए, ये है एनेक्सर। इसको भरना बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए, ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए साफ साफ लिखा है यहाँ पे, undertaking by candidate for online document submission, ठीक है। इसमें क्या है कि इसमें भी आप लोगों को क्या क्या भरना है, अपना नाम, पापा का नाम, कहाँ पे रहते हैं, एज और वो काउंसलिंग की डेट, ठीक है। उसके बाद यहीं पे अपना नाम, U T P T roll number और कोर्सेज फैकल्टी, ये फिल करने के बाद आप उसको सबमिट कर दीजिएगा, वहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा। प्लीज़ आप लोग ये ऑनलाइन वाले बच्चे करेंगे, ऑफलाइन वाले बच्चे इसको नहीं करेंगे। उनके लिए डोजर और एंटी रैगिंग का फॉर्म मैंने बता दिया है, UNDERTAKING उनसे भी भरवाई जाती है, लेकिन अभी आप लोग ये करेंगे। और बच्चों आप लोग ये बात को लेके काफ़ी परेशान हो कि एंटी रैगिंग और डोजियर का फॉर्म आपको भी भरना है कि नहीं, ऑनलाइन वाले बच्चे ध्यान देंगे। तो आप लोगों को क्या करना है कि उसका ये मैंडेटरी नहीं है कि अभी अपलोड कीजिए, जब आपका फाइनल सबमिशन होगा कॉलेज में आने के बाद तो आपसे डोजियर फॉर्म और एंटी रैगिंग का फॉर्म फिल करवाया जाएगा, ठीक है।
उस टाइम आप लोगों को देना एकदम मैंडेटरी हो जाएगा, क्योंकि हालांकि ये ऑफलाइन वाले बच्चे हैं तो इन लोगों को अपना देना है, लेकिन आप लोगों के लिए दो है, UNDERTAKING जो मैंने अभी बता दिया कि टी सी माइग्रेशन नहीं है, और एक ये एनेक्सर का। तो प्लीज़ आप लोग क्या करेंगे कि इसको पी डी एफ लेके डाउनलोड कीजिएगा, इसको प्रिंट निकलवा के तब इस पर साफ साफ लिखिएगा, इतना बढ़िया से स्कैन करके डालिएगा कि अपलोड करने के लिए बिल्कुल विजिबल हो। ये नहीं कि आपका नाम कट गया, मम्मी पापा का नाम कट गया, एज कट गया, तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल क्लियर विजिबल होना चाहिए कि इससे क्या होगा कि आपके एडमिशन प्रोसेस सही से कंप्लीट होंगे। ठीक है, ठीक है। तो अब एक और नोटिफिकेशन आपको मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में प्रिपरेशन करने जा रहे हैं बच्चे, तो उन लोगों की क्लासेस बहुत जल्द शुरू होने वाली है, बीस से इक्कीस अक्टूबर के पहले। तो प्लीज़ आप लोग रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए प्लीज़। यहाँ पे अगर आपकी तैयारी अच्छी करनी है, सक्सेस लेना है, अच्छा अचीव करना है, तो यूजी कोर्सेज़ की हो या पीजी कोर्सेज़ की हो, आपको सीनियर स्टूडेंट्स पढ़ाएंगे और आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलवाएंगे। यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर है, डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, और टेलीग्राम प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए उन पीडीएफ के लिए। और आपको अगर रजिस्ट्रेशन करवाना है तो प्लीज़ हरी अप गाइस, जल्दी से जाके करवा लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम जरूर बताइएगा, क्योंकि हमारा हमारा क्या है कि हम आप लोगों के लिए आपकी काउंसलिंग, आपके एडमिशन तक आपका सपोर्ट कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्लीज़ इस चैनल के साथ बने रहिए। अपनी प्रॉब्लम को बताइए कमेंट बॉक्स में कि हम लोग उसका सोल्यूशन जल्द से जल्द लेकर आए। ठीक है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग किस लिए हैं, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हम, हमारी टीम काम कर रही है। ठीक है, तो मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।